लिए सरकार ने स्थापित किया, आप सरकार की आंखें हो सकते थे, न्याय व्यवस्था को दुरुस्त कर सकते थे, लेकिन ऐसा कुछ नहीं किया। सरपंच पद भी उसी तरह जातिवाद, रंगवाद, धर्मवाद इसी में बंधे रह गए, उनकी बत्तियां बंद हो जाएगी। आप वो तो छोड़िए, जो सरपंच प्रत्याशी है, जो पता है उसको कि शाम को पौआ लेगा तो उतरेगा नहीं, तब तक वो बात नहीं कर सकता है, वो गाली दिलवाता है। हमारे प्रधानमंत्री जी खूब डिजिटलाइजेशन पर जोर देते हैं, लेकिन गिनती की जो प्रक्रिया है वो पारदर्शिता नहीं है उसमें। बनता था कि आप सरपंच का पद जो इस प्रकार के न्याय की गरिमा का पद है उसके लिए आरक्षित करें। आप जात के नाम पर आरक्षित करते हैं, धर्म के नाम पर आरक्षित कर देते हैं, और एक सैनिक के लिए हम नौकरी नहीं मांग रहे हैं आपसे।
एक सैनिक एक सैनिक,
उनके अंदर जो इतने ड्रामा कर रखे हैं उन्होंने दारू के नाम पर, इसके अलावा कोई बात ही नहीं करते। वो भी चाहते हैं कि हमारा दुकान चले, हमारा पेट भरे, वो क्यों देंगे किसी फौजी को?
आप सोच सकते हैं ये मुद्दा।
उनके द्वारा अभी वर्तमान यदि न्याय किया जाएगा तभी न्याय मिलेगा, इतना सत्य है। लेकिन जनता जी भी न्याय नहीं कर पाते हैं, और जो हालात है उसके लिए आप दुष्यंत साहब को याद कर सकते हैं। हो गई है पीर पर्वत सी पिघलनी चाहिए।
नमस्कार, मैं हूं अंकित अमन और आप देख रहे हैं BT News Bihar. अभी हम आए हैं एक खास व्यक्ति का इंटरव्यू लेने के लिए जो बेगूसराय के लिए बहुत ही चर्चित चेहरे हैं, आप उनको जानते हैं। इस बार वो पंचायती चुनाव दंगल में वो भी उतरे हैं सरपंच पद के लिए। उनका नाम है संतोष रॉय। आप लोगों को ये परिचय के मोहताज नहीं है, आप लोग इन्हें अच्छे से जानते हैं, खास करके बेगूसराय निवासी तो इन्हें अच्छे से जानते हैं, खास करके इनके अपने मुरट्ठा वाले अंदाज के नाम से, संतोष रॉय नाम से ज़्यादा मुरट्ठा वाला नाम से ज़्यादा प्रचलित हैं। वो आज हमारे साथ जुड़ चुके हैं और ये अभी इस बार फतेहपुर पंचायत में सरपंच पद पर खड़े हुए हैं। जरा हम इनसे जानते हैं, पूर्व सैनिक भी हैं ये। सर, आपने 24 साल देश का सरहद पर सेवा किया और अभी फिर अब इस बार पंचायती चुनाव दंगल में सरपंच पद पर उतरे हैं। आखिर किस सोच के साथ आए, किस विजन के साथ आए हैं?
विजन अभी क्या बताएं, वास्तविकता तो ये है कि हकीकत में न्याय यहाँ मिलता नहीं है, लेकिन ये हकीकत कोई किसी से कहता नहीं है। और हम तो अपने तरफ से ये कहें कि आने दे, बता देंगे तुझे आसमां, हम अभी से क्या बताएं क्या हमारे दिल में है। सरफरोशी की तमन्ना अब हमारे दिल में है।
तो इस बार क्या लग रहा है आपको जो पंचायती चुनाव दंगल में उतरे हैं? पहले सरपंच पद में बहुत कुछ कम पावर था, लोग ज्यादा अभी भी मुखिया पद पर ही खींचे रखते हैं ज्यादातर, लेकिन इस बार कुछ कानून में संशोधन किया गया, सरपंच पद का अथॉरिटी कुछ बढ़ाया गया है।
आ, नहीं नहीं, बिल्कुल मैं रोक दूंगा आपको यहीं पे। आ, सरपंच जिसे पंच कहते थे पहले, आप सरपंच कहते हैं, पंच सभी पंचों के ऊपर आसीन है, उससे किसी पावर के अंदर मत बांधिए। वो एक न्याय का पद है और न्यायाधीश जो जज है वो एक छोटा जज भी हो सकता है, किसी कलाकार का भी जज होता था, लेकिन जज की बात आप मत कीजिए, उससे कौन सी पावर की आवश्यकता है। बस एक गरिमा के साथ, दृढ़ संकल्प के साथ न्याय देने की जरूरत है। और पावर सरकार की तरफ से संपूर्ण पावर है उसे। आपको आसीन किया, आपको ताज दिया, आपको बैठाया कुर्सी दे करके, इतना कम है क्या? उसके अलावा कोई पावर
तो अभी अमूमन अभी तक जो हम देखते आए हैं, चाहे जहां चुनाव हो चुके हैं वहां भी देख रहे हैं, सरपंच पद जो उस पद पे आसीन होते हैं वो भी उतना उस गरिमा को नहीं रख पाते हैं, उस पर आप क्या कहना चाहेंगे?
आ, यकीनन कि जनता जी में खामी है। आ, जनता जी भी जिस तरह से आरोप लगाते हैं मुखिया जी के ऊपर और उनके भागीदारी में पूरा का पूरा सहयोग देते हैं। जो एक दंगल है, ये चुनावी दंगल, लोकतंत्र के महापर्व छोटी इकाई पंचायती राज का जो चुनावी दंगल है, उसमें आपको सरपंच पद कहीं नजर ही नहीं आ रहा है, कोई बात ही नहीं करता है।
दो ही पद बात होता है मुखिया का, जिला परिषद, यही ढोल नगाड़े में रह जाता है।
नहीं नहीं, जिला परिषद भी नहीं, अब उससे ज्यादा वार्ड की बात होने लगा है। विकास के नाम पर जो लूट का ड्रामा करते हैं, ढोंग करते हैं, चिल्लाते हैं, चीखते हैं, वो सिर्फ इनकी बात कर रहे हैं, मुखिया और वार्ड की। पंच सरपंच की कोई बात ही नहीं करता है। न्याय चाहिए किसे? और न्याय तो वास्तव में आप कहिए तो वो तो पैसे की चीज है, गरीबों को ना कहाँ मिला है भाई, वो तो एकदम पैसे पे बिकने वाली चीज।
वो तो पैसे पे बिकने वाली चीज है, वो मिल ही जाती है। जिनके पास, जिनके यहाँ पैसा है उनके यहाँ न्याय है।
जी जी जी, लोग एकदम न्याय है, लोग गलत जगह जाते हैं। सरपंच का पद सरकार के द्वारा बहुत सुंदर गठन, हमारे पूर्व प्रधानमंत्री आदरणीय श्री राजीव गांधी जी की कल्पना थी इस पंचायती राज को सुसज्जित पंचायती राज का गठन हो। अब बहुत हुआ भी हद तक, हद तक हुआ कि आप देखेंगे 2001 के चुनाव से पहले आ, जो आरक्षण की प्रक्रिया लाने के वजह से सुप्रीम कोर्ट में दुनिया भर की रिटें डायल हुई और उसके ऊपर आ, सुप्रीम कोर्ट ने हाथ पैर झाड़ते से पल्ला झाड़ के किसी तरह चुनाव करवा दिया। सरपंच विहीन चुनाव 2001 में हुआ, लेकिन 2006 में सरपंच आया, उसके बाद भी न्याय कहाँ मिला गरीबों को? वो भी उसी उधेड़ में रहा कि मुखिया जी को पैसा मिलता है, विकास का फंड मिलता है, भाई मैं क्यों अपनी जान लगाऊं? लेकिन आपको जिस गरिमा के लिए सरकार ने स्थापित किया, आप सरकार की आंखें हो सकते थे, न्याय व्यवस्था को दुरुस्त कर सकते थे, लेकिन ऐसा कुछ नहीं किया। सरपंच पद भी उसी तरह जातिवाद, रंगवाद, धर्मवाद किसी में बंधे रह गए। आज के डेट में भी मैं इस पद पे हूं, एक पूर्व सैनिक होने के नाते आप कह रहे हैं कि मैं पत्रकारिता करता हूं, निष्पक्ष बोलता हूं, लेकिन पंचायत में कुछ लोग जो दारू मुर्गा छापे वो मुझे गाली भी दे रहे हैं। <clears throat> उनको लगता है कि मेरे जैसे लोग आ जाएंगे तो उनकी बत्तियां बंद हो जाएगी। आप वो तो छोड़िए, जो सरपंच प्रत्याशी है, जो पता है उसको कि शाम को पौवा लेगा तो उतरेगा नहीं, तब तक वो बात नहीं कर सकता है, वो गाली दिलवाता है।
लेकिन उसको हकीकत नहीं मालूम है, हमें मालूम है। तो इस चीज़ को कौन समझेगा? और जनता जी को मालूम है ये बात, सबको मालूम है जन्नत की हकीकत। बस मन को बहलाने के लिए गालिब ये ख्याल अच्छा है कि वो ये कह देते हैं संतोष राय है, फौजी है, निष्पक्ष न्याय देगा तो तुम्हारी खटिया खड़ी हो जाएगी। वो लोग बोलते हैं जो बिचौलियागिरी करते हैं, जो गांव को लूट कर खा रहे हैं, विकास के नाम पर एक गोरख धंधा चला कर रखे हैं, हम आपको इंदिरा आवास दिला देंगे, हम आपको शौचालय दिला देंगे, और जनता जी खूब गरियाते रहते हैं, देखो मुझसे कमीशन ले लिया। लेकिन दोनों के पेच में यह ड्रामा हो रहा है।
अच्छा, जरा हमें ये बताइएगा कि अभी तक कई स्तर में पंचायत चुनाव हुए, इसमें कई धांधली का भी चुनाव में आरोप लगता है, उस पर क्या कहेंगे?
जी। अब बिल्कुल धांधली हो रहा है, इसमें कोई शक की बात नहीं है। जो आपका वेबसाइट है वो करप्ट है टोटल, हैंड टू हैंड। कुछ भी डिजिटल सिस्टम में जब तक है हमें डिजिटलाइज किया जाता है। आदरणीय हमारे प्रधानमंत्री जी खूब डिजिटलाइजेशन पर जोर देते हैं, लेकिन गिनती की जो प्रक्रिया है वो पारदर्शिता नहीं है उसमें। उनकी मर्जी है। बहुत सारे ऐसे प्रत्याशी हैं जिनको निष्पक्ष आप कह सकते हैं कि यदि ये सरकार का मुद्दा है, यदि सरकार कभी हमारे सुने तो हम सैनिकों के लिए, कम से कम पूर्व सैनिकों के लिए ये मुद्दा बनता था कि आप सरपंच का पद जो इस प्रकार की न्याय की गरिमा का पद है उसके लिए आरक्षित करें। आप जात के नाम पर आरक्षित करते हैं, धर्म के नाम पर आरक्षित कर देते हैं, और एक सैनिक के लिए हम नौकरी नहीं मांग रहे हैं आपसे।
एक सैनिक एक सैनिक जो 24 साल 20 साल लगभग उनके कार्यकाल होते हैं, जो कि अपना जान का आहुति देकर आए और अपने भाग से वहां बच के चले आए, तो क्या वो तो क्या उनको गांव के चौहद्दी का रक्षा करने के लिए नहीं दिया जा सकता?
जी। जी। और सिर्फ गांव की सेवा क्या है कि भारत हमारा गांवों का देश है, नहीं वो दे ही नहीं सकते। उनको भी मालूम है कि हमारा गोरख धंधा यहीं से चल रहा है। आज के डेट में आप देख सकते हैं कि सदन के अंदर जो इतने ड्रामा कर रखे हैं उन्होंने दारू के नाम पर, इसके अलावा कोई बात ही नहीं करते। वो भी चाहते हैं कि हमारा दुकान चले, हमारा पेट भरे। वो क्यों देंगे किसी फौजी को?
आप सोच सकते हैं ये मुद्दा बहुत ही जबरदस्त है। जिस सैनिक के हाथ में आप पूरे देश का चौहद्दी बाउंड्री दे देते हैं कि आप सुरक्षा कीजिए, क्या जाति धर्म हर नाम पे जब आरक्षित होता है सीट, तो क्या ऐसा नहीं हो सकता है कि वही सेना के लोग जब रिटायर होते हैं तो अपने गांव के बाउंड्री का, गांव के प्रखंड का, क्षेत्र का वो सुरक्षा करें? क्या उनके जिम्मे नहीं सौंपा जा सकता है? क्या जब वो देश के बाउंड्री का सुरक्षा कर रहे थे तो जायज थे, और अगर वो गांव के बाउंड्री का, चौहद्दी का सुरक्षा करेंगे तो वो क्या उस लायक नहीं होंगे कि वो सुरक्षा कर सकें? ये मुद्दा उठता है, क्या इस रूप में भी आरक्षण होगा तो कितना खूबसूरत होगा वो गांव।
बिल्कुल खूबसूरत होगा और ज़्यादा हम समय नहीं लेना चाहेंगे आपको। वास्तविक क्या है कि अदालत और हमारी सरकार है, ये एक ऐसी व्यवस्था है जो बहरों का निशान है, जहाँ पर बैठे हुए हैं और गूंगे यहाँ पर गुहार लगाते हैं, तो आप समझ सकते हैं कि क्या सज़ा मिलेगा। यहाँ वास्तव में आप कहें तो साफ तौर पर ये कह सकते हैं कि यह अदालत, ये सरकार बहरों की व्यवस्था जहाँ गूंगे गुहार लगाते हैं और तीर उसे लग जाती है जो जख्म के आर पार होते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद आपका जी।
आपने बहुत अच्छा कहा, पर हम आपसे एक सवाल और पूछना चाहेंगे कि जनता से, अपने फतेहपुर की जनता से क्या अपील करना चाहेंगे, क्या संदेश देना चाहेंगे उन्हें?
नहीं, जनता भगवान का रूप है, उन्हें कुछ संदेश देने की जरूरत नहीं है। हाँ, इनको निष्पक्ष उनके द्वारा अभी वर्तमान यदि न्याय किया जाएगा तभी न्याय मिलेगा, इतना सत्य है। लेकिन जनता जी भी न्याय नहीं कर पाते हैं और जो हालात हैं उसके लिए आप दुष्यंत साहब को याद कर सकते हैं। हो गई है पीर पर्वत सी पिघलनी चाहिए, इस हिमालय से कोई गंगा निकलनी चाहिए। आज यह दीवार पर्दे की तरह हिलने लगी, लेकिन शर्त इतनी थी कि बुनियाद हिलनी चाहिए, नींव हिलनी चाहिए, वो नहीं हिल रही।
तो तो आपने अभी दमखम सुना फतेहपुर पंचायत के सरपंच पद के प्रत्याशी संतोष रॉय का कि इस कोई एक नई गंगा निकलनी चाहिए, वो न्याय की गंगा निकलनी चाहिए।
जी बिल्कुल। और
इसी दमखम के साथ उन्होंने आप लोगों के सामने अपना पक्ष रखा है।
धन्यवाद, जय हिंद, वंदे मातरम।